हलो फ्रेंड वैलकम बैक माई यूटूब चैनल आज मैं आपके साथ सेर करूंगी इटली धोसे के साथ खाने वाली सांबर की रेसिपी बिल्कुल सिंपल तरीके से और बिल्कुल जटपट बनने वाली रेसिपी आप कुकर में बना सकते हैं इसे कम टाइम में तो आईए रेस दूजब साथ का अजना को सीटी ड़े से जाए अच्छे वास करेंगे दो यूजब साटना रीसे वास करेंगे अक्जबशत तconom सब्सक्राइब करूं और रेकित कुचर को अच्छे से गरम होने देंगे और इसमें डालेंगे हम सरसो के तेल, सरसो के तेल हमारे जब गरम हो जाएगे तो हम इसमें राई डालेंगे, एक जमबच, बहुत सारा कड़ी पत्ता, और एक बारिक कटा हुआ प्याज, इन सारे चीजों को हम अच्छे से थोड़ा देर भूनेंगे, अब हम इसमें सबजी एड़ करेंगे, गाजर, आलू, लौकी और बीन्स, आपके पास जो सब्जी ले है आप ले सकते हैं, सब्जी को हमें बस दो मिनट तक भूल लेना है, सब्जी जब हमारी भून जाएगी तब हम इसमें डालेंगे टमाटर, मैंने यहां पे एक बड़ी साइज का टमाटर ल ताके टमाटर हमारे जल्दी से घर जाए, मिक्स कर देंगे, अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पॉडर, हाप टेबल स्पूल, इसमें ज्यादा मसाला नहीं जाएगा, बस हल्दी पॉडर रसांबर मसाला, यह हम तिखे के लिए लाल मेच पॉडर टार रहा है, अब मेच्च मेच्च करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, धकन बंद करके हम चार सीटी आने तक वेट करेंगे, चार सीटी लगा लिया है, अब हम कुपर को अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम रखकन खो लेंगे, सारी सबजिया हमारे अच्छे से गल गई है, थोड़ा थोड़ा बाकी है, तो हम इसे मैस्क कर देंगे, सामबर हमारी बहुत काढ़े लग रहे हैं, तो हम इसमें एक कटोरी पानी अट करेंगे, और इसे हम पतला कर लेंगे, आपको जितना पतला पसंद आप उतना पतला कर सकते हैं, मीठे के लिए हम यहां पे एक जब मजगूर डाल रहे हैं, तीखा मीठा दोनों हो गया, अब खट्टे के लिए हम यहां पे इमली का पानी डालेंगे, इससे हमारे सामबर की फ्लेवर और रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी, बिल्कुल होटेल जिसा, तो सामबर की रेसिपी बनकर हमारी तयार है, फ्रेंड, देख सकते हैं, बिल्कुल होटेल जिसा, सामबर बनकर हमारी तयार है, बहुत ही कम टाइम में, अब हम इसमें तड़का लगाएंगे, तो तड़के के लिए हमने यहां पे एक पैन लिया है, पैन में हम टालेंगे ऑईल, ऑईल को कर लेंगे अच्छे से गरम, जब हमारे अच्छे से गरम हो जाएगी तब हम इसमें बहुत सारा कड़ी पता डालेंगे, कड़ी पता की फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है, कलर के लिए हम इसमेरी लाल मिच डालेंगे गेस का फ्लेम को हम बंद कर देंगे उसके बाद ही डालेंगे कस्मेरी लाल मिच ने तो मसाले हमारे जल जाएंगे अब हम इसे सांबर में डालके मिक्स कर लेंगे हैं आज की रेसिपी कैसी लेगी आपको कमेंड में जरूर बताएं आप इसे इटली धोसा के साथ सर्फ कर सकते हैं और मेरी चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब चैनल कीजिएगा वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक केजिएगा शेयर करने ना भोलें